हालो फ्रेंड्स वेलकम बेक तो माई चार्नल गर्डेन एंतिशा आज फिर से छोट इसी एक हर्वेस्टिंग का वीडियो ले आई हूँ फ्रेंड्स तो आप लोग वीडियो में एंतक बने रहे होगा और देखते रहे हैं कौन-कौन सी सब्ची मैंने अपनी तेरस गर्डेन स से हर्वेस्ट किया है तो स्टार्टिंग कर लेते हैं तमातर से तो देखिये यह देशी वाली तमातर है जो हम लोग खाने के लिए जुलाते हैं न अभी बहुत अच्छी फ्रूटिंग हुई है तो इसका हर्वेस्टिंग कर रही हूँ देखिया कितनी अच्छी तमातर की हर्वेस्टिंग मुझे मिली है तो बात में और कफी सारी हर्वेस्टिंग मुझे मिलेंगे बहुत अच्छी फ्रूटिंग हुई है तमातर का देखिय यह कितनी खुबसरत बिल्कुल रैड चेरी की तरह है इसका कालर और भी काफी सारे फ्रूटिंग हुआ है ये बात में हर्वेस करूंगी ये दिरे दिरे पक जाएंगे तो आप दूसरे तरब है ये भी देसी वाली है बहुत ज़्यादा खट्टा देसी तमातर तो यहां भी हाइब्रिट बली तमातर है तो इसका फ्रूटिंग देखि सकती हो इतनी अच्छी फ्रूटिंग हुई है बहुत सारे एक ही पोड़ा है इसमें बहुत सारे फ्रूटिंग हुआ तो यह भी जो खाने के लिए लाती है तो उसी से ही मैंने सीदिलिंग euch कर किया ग्रूओ करव फूटिंग तो वीडियो में दिखा नहीं दिआ शायद तो अब हम लोग हर् olurs करेगे लोकी ये नया वाला जो लोकी का बेल है तो इसमें अब इसका हर्वेस्टिंग लोकी जदा बरा नहीं हुआ है फिर भी अब हाणे में बहुत टेस्ट लगेगा ये दू लोकी अभी हर्वेस्ट कर लूँगे तो और दू लोकी है ये थूरा सा छोटा है तो बात में हर्वेस्ट करूँगे देखिए बहुत सरे तमातर लोकी हर्वेस्ट किया है तो अभी ये लास्ट हम लोग हर्वेस्ट करेंगे ग्रीन वाले मतर तो कुछ दिन पहले मैंने वीडियो में भी दिखाया है मतर का हर्वेस्टिंग तो उसके बाद मैंने दूबारा हर्वेस्ट किया है खाने के लिए तो वीडियो नहीं बनाया था उसका तो अभी फिर थूरा बहुत हर्वेस्ट कर रही हूँ तो जो मेचोड हो गया है इसको हर्वेस करना जरूरी है तो इसलिए हर्वेस कर ले रही हूँ तो इतना सा मिला और कुछ तूरूंगी और बाकी बात में हर्वेस करूंगी इस तरह भी देखिए बहुत सरे अभी भी फ्रूटिंग है तो इसका फ्रूटिंग बात में कर लूँगी तो आज इतना ही हर्वेस किया है तो फाइनल आप लोग देख लीजिए मैंने क्या-क्या हर्वेस किया है दू मेरा लोगी और बहुत सरे तमातर दू केजी, दू किलू के, दू किलू से भी जादा होगा तमातर मैंने हर्वेस किया और कुछ ग्रीन वाले मतर और ये लोगी का वईन ये खाने में बहुत तेस्टी है तो आज के लिए इतना ही थेंक ये सो मच फॉर वचिंग और बाई-बाई